हेलो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल स्टोरी वाला मैक्स को लाइक एंड सब्सक्राइब करें ब्याल का दूद की कहानी हमेशा की तरह एक दिन मौका पाकर दर्बारी बीरबल के खिलाफ बादशा अकबर की कान भरने लगे वे कहने लगे जहां कना है बीरबल स्वयम को कुछ ज़्यादा ही अकिमंद समझता है यदि वह इतना ही अकिमंद है तो उसे कहिए कि वह बैल का दूद लेकर आये दर्बारियों की बातों में आकर अकबर अकबर ने बीरबल की अकिमंदी की परीक्षा लेने की सोची बीरबल उस समय दर्बार में उपस्थित नहीं था जब वो दर्बार पहुँचा तो अकबर बोले बीरबल क्या तुम मानते हो कि दुनिया में कोई कार्य असंभव नहीं जी हुजूर बीरबल में उत्तर दिया तो ठीक है हम तुम्हें एक काम दे रहे हैं तुम्हें उसे दो दिवस के भीतर करना होगा फर्माइए हुजूर आपके हर हुक्म की तामिली मेरा कर्तव यह हैं बीरबल सिर जुक कर अदब से बोला जाओ जाकर बैल ओक्स का दूध लेकर आओ अकबर ने आदेश दिया आदेश सुनकर बीरबल भौचक का रह गया इधर दरबारी मन ही मन बड़े प्रसन हुए वे जानते थे कि यह कार्य असंभव है क्योंकि दूध गए देती है बेल नहीं क्यों बीरबल तुमने कोई जवाब नहीं दिया अकबर बोले बीरबल क्या कहता वह बहस करने का समय नहीं था हामी भरकर वह घर लौट आया घर आकर उसने गहन सोच विचार किया अपनी पत्नी और पुत्री से भी चर्चा की आखिरकार सबने मिलकर एक उपाय निकाल ही लिया उस राट बीरबल की पुत्री अकबर के महल के पीछे स्थित कुए पर गई और पीट-पीट कर कपड़े धोने लगी अकबर के महल की खिलकी उस कुए की ओर खुलती थी जोर जोर से कपड़े पीटने की आवाज सुनकर उनकी नीन्द खुल गई खिलकी से जांकने पर उन्हें एक लड़की कुए पर कपड़े धोती हुई दिखाई पड़ी अकबर ने वही से चिला कर उस लड़की से पूछा बच्ची, इतनी रात गए कपड़े क्यों धो रही हो बीरबल की पुत्री बोली हुजूर, मेरी माता घर पर नहीं है वे कुछ महीनों से अपने माय के में है उनकी अनुपस्थिती में आज मेरे पिता ने एक बच्ची को जन दिया दिन भर मुझे उनकी सेवा सुशुशा करनी पड़ी कपड़े धोने का समय ही नहीं पाया इसलिए रात में कपड़े धो रही हूँ कैसी विचित्र बात कर रही हूँ बच्ची आदमी बच्चे पैदा करते हैं क्या अकबर कुछ नाराजगी में बोले करते हैं हुजूर, जब बैल दूब दे सकता है तो आदमी भी बच्चे पैदा कर सकते हैं बीरबल की पुत्री ने उत्तर दिया ये सुनना था कि अकबर की नाराजगी हवा हो गई और वे पूछ बैठे, बच्ची, कौन हो तुम हुजूर, ये मेरी पुत्री है पेल के पीछे चुपे बीरबल ने अकबर के सामने आकर उत्तर दिया ओह, तो ये तुम्हारा स्वान था अकबर मुस्कुराते हुए बोले गुस्ताखी माफ हुजूर और कोई रास्ता भी नहीं था अपनी बात समझाने का बीरबल अकबर की नींद में खलर दालने के लिए एक शमा मानते हुए बोला इधर अकबर भी बीरबल की अक्लमंदी का लोहा मान गए अगले दिल रात का पूरा वृतांत दरबारियों को सुनाते हुए उन्होंने बीरबल को उसकी अक्लमंदी के लिए सोने का हार इनाम में दिया दरबारी हमेशा की तरह जल भून कर रह